तो दोस्तों, Ukraine की तरफ से एक बहुत बड़ा क्लेम किया जा रहा है और ये क्लेम है Russian Cruise मिसाइलों को मार गिराने का। यूक्रेनियन फोर्सेस की तरफ से, खास करके Ukraine के एयर डिफेंस फोर्स की तरफ से हाल ही में ही एक बड़ा क्लेम करते हुए बताया गया कि फोर्स के एयर डिफेंस मिसाइलों ने करीबन पांच Russian Cruise मिसाइलों को मार गिराया, जो कि हाईली एजल और long range के KH-55 missile था। और ये लड़ाई शुरू होने के बाद से अब तक के ऐसा पहला घटना है जहां पे Russian Cruise मिसाइलों को मार गिराया गया हो। और दोस्तों, इस बात का जानकारी Ukraine के Vinnytsia रीजन के मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेटर Serhii Borzov के तरफ से किया गया। उनके बयान के मुताबिक यूक्रेनियन आर्म फोर्सेस की ताकत का इस्तेमाल करते हुए इस क्षेत्र के एयर स्पेस को बंद करके रखा हुआ है, जबकि उनका यह भी कहना था कि दुश्मन के तीन क्रूज मिसाइल को Vinnytsia रीजन में ही मार गिराया गया, जबकि दो अन्य मिसाइल को Odesa Regional military administration के स्पोक्स पर्सन Serhii Bratchuk की तरफ से मार गिराने का दावा किया गया। उनका कहना है कि दो Russian Cruise मिसाइलों को Lviv शहर के ऊपर यूक्रेनियन आर्म फोर्सेस के द्वारा मार गिराया गया। Serhii Bratchuk के बयान के मुताबिक Russian military के तरफ से ब्लैक सी के ऊपर से करीबन छह KH-55 cruise मिसाइलों को Lviv शहर के ऊपर दागा गया था, जिनमें से दो मिसाइल को Ukrainian anti aircraft defence system ने मार गिराया। पर रशिया के इस मिसाइल स्ट्राइक में Lviv शहर में स्थित एयरक्राफ्ट रिपेयर प्लांट तबाह हो गया। शहर के मेयर के बयान के मुताबिक रशिया की तरफ से दागा गया चार मिसाइल Lviv शहर के एयरक्राफ्ट रिपेयर फैसिलिटी के ऊपर गिरा, जिससे ये फैसिलिटी संपूर्ण रूप से तबाह हुआ और इस फैसिलिटी में बेसिकली मिग 29 एयरक्राफ्ट को ही ओवरहॉल और रिपेयर किया जा रहा था। दोस्तों, रशिया की तरफ से जिन मिसाइलों को दागा गया है उन मिसाइलों को लेकर बताया जाता है कि ये असल में एक एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल है जो हाईली एक्यूरेट गाइडेड सिस्टमों से लैस है। इन मिसाइलों को बनाने के समय रशिया की तरफ से मिसाइलों के रडार क्रॉस सेक्शन के ऊपर काफी फोकस रखा गया और मिसाइल के रडार क्रॉस सेक्शन को कम से कम किया गया, पर यह मिसाइल संपूर्ण रूप से रडार में इनविजिबल नहीं है। कुछ सोर्सेस के मुताबिक ये जो मिसाइल है इसे 60 मीटर से लेकर 10,000 मीटर के ऑल्टीट्यूड से दागा जा सकता है और ये मिसाइल 400 किलोग्राम कन्वेंशनल वॉरहेड से लैस होता है, जो कि साढ़े तीन हजार किलोमीटर के डिस्टेंस में जाके तबाही मचा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।